हेलो स्टूडेंट्स, अभी हम लोग देखने वाले हैं एक्सरसाइज 7.4 का क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स है the following fractions represent just three different numbers. ये जितने भी Fractions दिए गए हैं टोटल कितना है, एल तक है, यानी ट्वेल्व फ्रैक्शन है ये। ये केवल तीन ही नंबर को दिखाते हैं, उन्हीं तीन नंबरों से ये बने हैं। Separate them into three group of equivalent fraction. इनको अलग-अलग तीन ग्रुप में बांटना है, ठीक है। वो तीन ग्रुप जो होंगे केवल तीन ही नंबर को ये सारे दिखा रहे हैं, यानी उन्हीं में से सब इक्विवेलेंट है एक दूसरे के। तो तीन ग्रुप में बनाना है इक्विवेलेंट फ्रैक्शन का। By changing each one to its simplest form. जब सिंपलेस्ट फॉर्म में कर लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कौन किसका इक्विवेलेंट है। तो चलिए सिंपलेस्ट फॉर्म में करते हैं। सिंपलेस्ट फॉर्म में करना आप इसके पहले सीख चुके हैं कि हम ऊपर और नीचे सेम डिजिट से डिवाइड करते हैं और बड़े से बड़े डिजिट से डिवाइड करने की कोशिश करते हैं ना। और आपने उसमें सीखा था कि हम उसके एचसीएफ से डिवाइड करते हैं, दोनों का जो एचसीएफ होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, उससे डिवाइड करते हैं तो हमारा जो आता है आंसर वो सिंपलेस्ट फॉर्म में आता है। तो वही चीज़ हम यहाँ पे भी करेंगे, लेकिन उतना बड़ा नहीं करेंगे कि एचसीएफ निकालें फिर डिवाइड करें। यहाँ आप लोग डायरेक्ट अब धीरे धीरे सीख रहे हैं ना, आप डायरेक्ट भी काटना सीखो। टू और ट्वेल्व दोनों किससे करते हैं, किसके टेबल में दोनों आता है, तो टू के टेबल में दोनों आता है, तो डायरेक्ट आप काट सकते हैं। जब इसको आप काटेंगे टू से तो टू वन जा टू और टू सिक्स जा ट्वेल्व, कितना आ गया वन अपॉन सिक्स। इसको देखो दोनों किसके टेबल में आते हैं, थ्री के, थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो थ्री वन जा थ्री और थ्री फाइव जा फिफ्टीन। ये दोनों किसके टेबल में आते हैं, एट और फिफ्टी। नहीं समझ आ रहा है ना, तो देखो क्या ये दोनों इवन है, दोनों इवन नंबर है, यानी किसी से कटे या ना कटे टू से तो जरूर कटेंगे। यहाँ एट है, यहाँ जीरो है, टू से जरूर कटेगा, तो टू से काट दो। टू से काटोगे तो फोर बार जाएगा ना, टू फोर जा एट। और टू से जब फिफ्टी को काटोगे तो कितनी बार जाएगा, टू से काटने का मतलब होता है उसको आधा कर देना, दो पार्ट में डिवाइड कर देना ना। तो फिफ्टी को जब दो पार्ट में डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव। फिफ्टी को टू से डिवाइड करने पर ट्वेंटी फाइव आएगा। देखो एक आया वन अपॉइंट सिक्स, एक आया वन अपॉइंट फाइव, एक आया फोर अपॉइंट ट्वेंटी फाइव। ये तीनों सिंपलेस्ट फॉर्म है। अब इसी के इक्विवेलेंट होने चाहिए सारे, क्योंकि क्वेश्चन में बोला है ना कि तीन ही नंबर से ये सारे बने हैं, तो तीन तो हमको पहले ही मिल गए। अब जो आएगा इसी तीनों में से कोई एक आएगा, क्वेश्चन अगर सही है तो। अब चलो सिक्सटीन अपॉन हंड्रेड किससे कटेगा, ये दोनों किसके टेबल में आते हैं, ये दोनों जो है फोर से कटने वाले नंबर्स हैं, ठीक है। चाहे तो आप पहले टू से काटिए, फोर से काटेंगे तो एक ही बार में आ जाएगा। चलो हम टू से काट के दिखा देते हैं। टू से काटोगे तो ये आएगा एट ना, टू एट जा सिक्सटीन, और टू से इसको काटोगे तो ये आ जाएगा फिफ्टी ना। फिर एक बार टू से काट दो तो ये हो जाएगा फोर, और टू से इसको जब काटोगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, है ना। तो कितना आ गया, फोर पॉइंट ट्वेंटी फाइव। देखो अब, अब यही तीनों में से कुछ ना कुछ मिलेगा। यहाँ पे देखो इसमें तो जीरो से जीरो काट दो डायरेक्ट, लास्ट में जीरो ही है ना, जीरो जीरो काट दो, क्या बचा वन अपॉइंट सिक्स, या टेन वन जा टेन, टेन सिक्स जा सिक्सटी, ऐसे भी कर सकते थे। वन पॉइंट सिक्स मिल गया। यहाँ पे देखो काटो क्या आएगा, दोनों देखो फिफ्टीन के टेबल में सेवेंटी फाइव आता है, डायरेक्ट काट दो, फिफ्टीन वन जा फिफ्टी, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन और फिफ्टीन फाइव जा सेवेंटी फाइव। ये, ये भी डायरेक्ट कट रहा है, ट्वेल्व के टेबल में सिक्सटी आता है, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व और ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, वन अपॉइंट फाइव आ गया। यहाँ भी सिक्सटीन के टेबल में नाइन्टी सिक्स आता है, डायरेक्ट कट रहा है, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, सिक्सटीन सिक्स जा नाइन्टी सिक्स। ये अब ट्वेल्व के टेबल में तो सेवेंटी फाइव नहीं आता है, तो हम चेक करेंगे किसके टेबल में दोनों आता है, ये दोनों किससे कटेंगे। ट्वेल्व तो टू से कटता है, थ्री से कटता है, फोर से कटता है, सिक्स से कटता है। अगर इन सब का देखा जाए तो थ्री जो है सेवेंटी फाइव को भी थ्री काट सकता है ना। तो थ्री क्यों काट सकता है सेवेंटी फाइव को थ्री, क्योंकि सेवन और फाइव दोनों को ऐड करोगे तो होगा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री से कटता है, इसलिए सेवेंटी फाइव भी थ्री से कटेगा। थ्री से काट दो, थ्री से काटोगे तो फोर बार जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, और थ्री से सेवेंटी फाइव को काटोगे तो ये जाएगा ट्वेंटी फाइव बार, ट्वेंटी फाइव थ्री से सेवेंटी फाइव होता है, ठीक है। और ये वाला देख लेते हैं, ये तो ट्वेल्व के टेबल में आता है, ये सेवेंटी टू, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू ना। अब ये ग्रुप बनाने के लिए बोल रहा है, हमने सिंपलेस्ट फॉर्म में कर दिया, सिंपलेस्ट फॉर्म में। अब कह रहे हैं कि separate them into three group of equivalent fraction, तीन ग्रुप बनाना है इक्विवेलेंट Fractions का, तो तीन ग्रुप बना लेते हैं। फर्स्ट ग्रुप, फर्स्ट ग्रुप का क्या होगा, वन अपॉइंट सिक्स, ठीक है। सेकेंड ग्रुप, सेकेंड ग्रुप का क्या ले लेते हैं, वन अपॉइंट फाइव, और थर्ड ग्रुप, थर्ड ग्रुप का क्या ले लेंगे, फोर अपॉइंट ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और हर ग्रुप का इक्विवेलेंट Fractions हमको लिखना है, यहाँ कॉमा लगा दो।
वन अपॉन सिक्स का इक्विवेलेंट Fraction कौन कौन सा है? एक तो ए है ना, ए हो गया, और वन अपॉन सिक्स कहाँ है? ई में, ई हो गया, और वन अपॉन सिक्स कहाँ है? एच में, एच भी हो गया। एच के बाद कहाँ है? जे में, तो जे भी हो गया। और किसी में है? अच्छा भी दो तो हम लोग छोड़ ही दिए, यहाँ पे भी दो और है, के और एल, इसको भी डिवाइड करो तो थ्री से कटेगा वन बार, थ्री वन जा थ्री और थ्री सिक्स जा एटीन ना, तो के भी इसी में आएगा। और कोई आएगा? ये वाला देख लेते हैं, ये तो कटेगा ही नहीं, ये तो वही रहेगा फोर पॉइंट ट्वेंटी फाइव, एक ही टेबल में आता ही नहीं है ये दोनों, तो ये तो इसका अलग ग्रुप ही है, उसमें लिख देंगे। चलो तो वन पॉइंट सिक्स वाले हम सारे लिख लिए हैं, अब वन पॉइंट फाइव वाले लिख लेते हैं। एक है बी, और किस में है वन पॉइंट फाइव? बी के बाद एफ में, एफ में और जी में, एफ जी और, और कहीं नहीं है वन पॉइंट फाइव, तो वन पॉइंट फाइव ग्रुप में तीन ही है। फोर पॉइंट ट्वेंटी फाइव वाला ग्रुप देख लेते हैं। फोर पॉइंट ट्वेंटी फाइव किस में किस में है? सी में है और डी में भी है फोर पॉइंट ट्वेंटी फाइव, और किस में है? आई, और आई के बाद ये एल वाला, ठीक है। तो ये हमने सेपरेट ग्रुप में, सेपरेट इक्विवेलेंट ग्रुप में हमने डिवाइड भी कर दिया। तो आपको ऐसे करना भी है, फिर उसको अलग-अलग ग्रुप में, तीन ग्रुप में आपको उसको अलग-अलग लिख भी देना है, ठीक है, ऐसे ग्रुप बना करके। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। आपसे मिलेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन में, तब तक के लिए जय हिंद।